दोस्तों, क्या आप वीजल और फेरेट के बीच अंतर जानते हैं? मस्टेलिडे परिवार के इन दो सदस्यों में समानता हो सकती है, लेकिन सूक्ष्म अंतर उन्हें अलग करते हैं. सबसे पहले उनके आकार पर विचार करें. वीजल्स छोटे और अधिक पतले होते हैं. उनका चिकना शरीर फुर्तीले आंदोलनों के लिए डिजाइन किया गया है. दूसरी और फेरेट्स एक मजबूत सनरचना का दावा करते हैं, जो अकसर वीजलों से बड़े होते हैं और अधिक मजबूत दिखते हैं. एक और उल्लेखनीय असमानता उनके पालतू बनाने के इतिहास में है. फेरेट्स का मनुश्यों के साथी के रूप में सेवा करने का एक लंबा इतिहास है. शिकार और कीट नियंतरण में सहायता के लिए सधियों से इन्हें पालतू बनाया गया है. हालां की वीजल्स मुख्य रूप से जंगली जीव हैं, जो मानव संपर्क के कम आदी हैं. जानवरों की दुनिया से जुड़ी ऐसी ही अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें.